हाँ, entrepreneur जो है वो आपसे डिमांड करती है सब्र, वो पैनिक अटैक, वो अनसर्टेनिटी, वो मंथली बिल्स, वो डर, वो खौफ है, हमें जकड़ दिया गया है। सब कुछ बेच के लगाने के बाद पता चलता है कि मैंने गलत किया, मेरे पास पैसे नहीं, मैं तो स्ट्रीट क्राइम पे जाऊंगा ना, मैं तो फ्रस्ट्रेशन में किसी के कान पट्टी पे पिस्टल रखूंगा, किसी के गले पे छुरी रखूंगा ना।
ऐसे ही है। Entrepreneurship सर, जितने पहले दो टॉपिक दुखी थे, ये उससे भी ज़्यादा दुखी टॉपिक है।
हम्म।
क्यों नहीं हो पा रही सर? क्यों नहीं हम एंटरप्रेन्योर्स बना पा रहे? क्यों हम सिर्फ नौकर बना रहे हैं?
entrepreneur सबसे बड़ी वजह entrepreneurs ना बनने की दो है, अवेयरनेस, ये भी सेकंड नंबर पर। पहले नंबर पे वो पैनिक अटैक, वो अनसर्टेनिटी, वो मंथली बिल्स, वो डर, वो खौफ है, ठीक है, वो हमें जकड़ के रखा हुआ है, हमें जकड़ दिया गया है।
हम्म। बिल्कुल।
हाँ, entrepreneur जो है वो आपसे डिमांड करती है सब्र, विजन, पेशेंस, जो तो वो आपसे डिमांड ये चीज़ें करती है, और ये रहा नहीं हमारे अंदर।
हम्म। <laughs> ऐसे ही है। हम्म। ऐसे ही है।
दूसरा बड़ा मसला, फिर ये तकलीफ दे बातें आ जाती हैं। फिर दूसरा मसला ये है कि जो लोग entrepreneurs पढ़ा, entrepreneurship पढ़ा रहे हैं वो नाइन टू सिक्स जॉब कर रहे हैं।
<laughs> कहाँ से लाए सर, कहाँ से लाए?
<laughs> कहाँ से लाए?
इंडस्ट्रियलिस्ट नहीं आ रहा ना सर, वो नहीं पढ़ा रहा।
रूल बना दे, रूल बना दे। पहले भी रिकमेंड कर चुका हूँ, आपके चैनल पे भी दे रहा हूँ, अब अगर कोई देख रहे हो तो शेयर कर दे। गवर्नमेंट को चाहिए कि रूल बना दें कि अगर आपने entrepreneurship यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ानी है, पहले जाएं अपना स्टार्टअप खड़ा करके कामयाब बना के ये स्टैंडर्ड अचीव करें, फिर आके पढ़ाएं, और फिर जब आप आएंगे उनको डबल पैसे दें।
हम्म। हम्म।
और वो इतने entrepreneurs निकालेंगे ना तो Pakistan को डिफ़ॉल्ट के बारे में सोचना भी नहीं पड़ेगा।
ऐसे ही है, ऐसे ही है,
लेकिन कोई कैसे किसी को कारोबार स्केल करना सिखा सकता है कि यार जब उसको पैसे यूट्यूब से चाहिए हो या नाइन टू फाइव जॉब की सैलरी में चाहिए हो, कैसे सिखा सकता है?
ऐसे ही है।
क्योंकि entrepreneurship is something जिसके अंदर एक एक चीज़ मैटर करती है।
हम्म।
इतनी बारीक चीज़ें होती हैं कि जब तक आप गुजरोगे नहीं, रगड़े नहीं खाओगे, गिरोगे नहीं, उठोगे नहीं, फेल नहीं होगे, आप समझ ही नहीं सकते। Entrepreneurship एक स्टोरी नहीं है, ये एक किसी डेस्टिनेशन का एड्रेस नहीं है मैं आपको समझाऊंगा वहाँ से राइट होना, वहाँ से लेफ्ट होना, इधर होना, इधर होना, वहाँ पहुँच जाओगे।
हम्म।
हम तो entrepreneurship ऐसे सिखाते हैं।
मुझे लगता है irfan भाई, business के अंदर ना ये वर्ड entrepreneurship सबसे कॉम्प्लेक्स चीज़ है। When you are a business owner you have tons of people working around you.
कॉम्प्लेक्स चीज़ है, twenty four By seven job है ये।
Sir मैं कहता हूँ देखें, आपको बिजली का बिल, आपके बल्ब जल गया जनाब, आपके स्विच सड़ गया, मोटर पानी नहीं दे रही, आपके जी एल डी ए वाले आ गए, आपके फलाना आ गया, धमकी, ये सारी चीज़ें जो है ना सर, जब तक ये रगड़ा नहीं लगेगा, आपकी सैलरीज कैसे टाइम पे जानी है, इस चीज़ की पेन लेना कि भाई आपकी सैलरी टाइम पे आपके एम्प्लॉयज़ को जानी चाहिए, आपके क्लाइंट आपको पे कर रहा है या नहीं कर रहा, ये पेन समझने के लिए मेरा ख्याल है आपको जो है एक अच्छी खासी लर्निंग चाहिए।
हाँ, मैं आपको, मैं आपको बताता हूँ कि अभी जो मैंने स्टार्ट में कहा था ना कि मैंने ट्वेंटी थ्री डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ की, क्यों?
हम्म।
क्योंकि मैंने अपना स्टार्टअप बनाना था।
हम्म, बिल्कुल
तो अगर आपने entrepreneur बनना है ना, जिस फील्ड में भी जाना है, आपके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, साथ में मल्टी स्किल्स, टैलेंट होना चाहिए।
ट्रू। हम्म, हम्म,
ऑफिस बॉय भी मैं था, मैं कैसे बना, आपको अपने एक रूटीन बनाता हूँ।
होता ये था कि सर सुबह उठता था फजर के बाद ना, सफाई करके, टॉयलेट साफ़ करके, वो सारा कुछ साफ़ करके दो चार लोगों ने आना होता था ना, पहले पूरी सफाई करता था मैं, फिर मेरी टीम आ जाती थी, वो आती थी, आगे ceo बैठा होता था तैयार होके।
हम्म।
शाम को वो जाते थे, सारा दिन उनको हेल्प आउट करता रहता था, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव काम सारे।
हम्म।
शाम को वो जाते थे, कोडिंग करने बैठ जाता था, ठीक है।
सही।
रात को फिर वो सारा कुछ समेट के डिलीवरी करके सुबह फिर से वही करता था। मैं एडमिन था, मैं ऑफिस बॉय था, मैं business डेवलपमेंट मैनेजर था, सोशल मीडिया का मैनेजर था, <laughs> डेवलपर था, डेवलपमेंट में भी front end developer, back end developer और सर्वर साइड भी मैं खुद करता था।
हम्म।
ये सारे स्किल सेट खुद करता था। इन शॉर्ट अगर आपने सॉफ्टवेयर हाउस पर्टिकुलरली खड़ा करना है तो आप हर चीज़ का बैकअप खुद ही हो।
बिल्कुल ऐसी है।
आपको पता होना चाहिए कि आज अगर दस लोग आपको छोड़ देंगे तो आप इन दस को काम आप खुद संभाल सकते हो।
हम्म।
लेकिन अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं अच्छे बंदे लाऊंगा, वो प्रोजेक्ट करेंगे, पैसे आएंगे, फिर और पैसे लगा के और बंदे लाऊंगा, वो और प्रोजेक्ट करेंगे, और पैसे आएंगे, it's not that simple, it's not that simple.
नहीं होता, ये फैंटेसी स्टोरीज हैं।
यही फैंटेसी स्टोरी तो मार देती है, ठीक है, कि आपको खुद अपने हाथ गंदे करने पड़ेंगे, ठीक है।
<laughs> हम्म। बिल्कुल ऐसे ही है।
और entrepreneurship तो it's not limited to this software house, तो मल्टी, ये तो एक बहुत बड़ी चीज़ है।
ऐसे ही है।
इसके लिए सिर्फ आपको अच्छे मेंटर्स और सब्र और थोड़ा प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, क्यूरियोसिटी की ज़रूरत है। क्यूरियोसिटी, क्यूरियोसिटी के बारे में मैं कहता हूँ कि यार अच्छा मैं सोच रहा हूँ, मैं अभी देख रहा हूँ ये आपके सामने ट्रे में पड़ा हुआ है, किसी ने ये सोचा कि इस तरह का बिस्किट के लिए ट्रे बनाना चाहिए, किसी ने बनाया, किसी ने बेचा और आपने ख़रीदा, तो क्यूरियोसिटी है।
हम्म। खरीदा, बिल्कुल।
तो अब मैं ये सोच रहा हूँ कि यार इस तरह का तो मैं भी बनवा सकता हूँ, दैट्स क्यूरियोसिटी।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
आप इर्द गिर्द देखेंगे आप क्या कर सकते हैं।
हम्म।
हमारे यहाँ क्यूरियोसिटी क्या है, हम सिर्फ ये देखते रहते हैं सैलरी कब आनी है यार, आईफोन कितने का हो गया है, फैंटेसी चीज़ें
फैंटेसी चीज़ें हैं, कोई प्रोडक्टिव चीज़ें नहीं है जिसके ऊपर जो है ना एक दूसरे को रोल मॉडल बनाए।
ऐसा है। तो maybe we need to change our system to create more entrepreneurs in society.
अच्छा, उसके लिए आ, आप क्या समझते हैं कि इसमें हम देखें, ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें बाकी जो हमने सारी चीज़ें बात की ना उसमें आप इंडिविजुअल लेवल पे भी कुछ कर सकते हैं। ये एक वाहिद चीज़ है जिसके अंदर मेरा ख्याल है गवर्नमेंट लेवल पे, business कम्युनिटी की तरफ से, इंस्टीट्यूशंस की तरफ से, प्लस यूथ जो है उसको सारा एक आपने बड़ा कैनवस दिखाना है और उसके ऊपर सबको ला के इकट्ठा करना है, तभी मेरा ख्याल है इसमें कुछ हो सकता है, क्योंकि ये एक ऐसी डोमेन है इसमें अकेले एक दो लोगों की एफर्ट से कुछ नहीं होने वाला।
मैं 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 आपको बताता हूँ, entrepreneurship के लिए आपको जो बहुत बड़ा काम करना पड़ेगा, जो मैंने यूएई में देखा, मैं अब अनाउंस नहीं करना चाहता यहाँ पे, लेकिन मैं बेसिकली यूएई गवर्नमेंट से कुछ हो गया मेरा, मैं कुछ चीज़ें अनाउंस नहीं करना चाहता।
ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह,
और वो जो उन्होंने मेरे लिए किया है, यही हमें अपने Pakistan के बच्चों के लिए करना है कि सपोर्ट देनी है, सिस्टम देना है और उनको बताना है कि आप आएँ, ये करेंगे तो हम आपके लिए ये करेंगे और यहाँ हम आपको सपोर्ट देंगे, ठीक है।
सही। हम्म हम्म हम्म।
एक इन्वायरमेंट क्रिएट करना है, वरना entrepreneur बहुत बनेंगे लेकिन करेंगे बाहर जाके।
हाँ ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल।
मैं आपको सही बता रहा हूँ, मेरा पहला आइडिया अब कॉम्प्लिकेटेड है। एनी <laughs> यार ये ये थोड़ा लीगल इश्यूज हो जाएंगे, ये ये लीथल हो जाएगा थोड़ा।
बता दें सर, बता दें, इतनी बातें कर दी, ये भी कर दें। अच्छी बातें, अच्छी बातें कर देनी चाहिए सर।
मैं मुझे डिस्करेज किया गया।
नहीं, एक काम करें ना, आप भी motivational स्पीकर की तरह घुमा के कर ले बात। <laughs> अब इतने तो फॉलोअर हो गए आपके कि अब आप भी उसमें आ ही चुके हैं कैटेगरी में।
<laughs> I am not a motivational speaker, मैं motivational स्पीकर नहीं हूँ, पर जब मैंने जॉब छोड़ी और फ्रीलांसिंग स्टार्ट की तो मैंने पहला ही अपना आइडिया बनाया एक, और वो चोरी हो गया।
<laughs> ठीक है, वेरी नाइस,
वो चोरी उन लोगों ने किया जो रिस्पॉन्सिबल थे मुझे सपोर्ट करने के।
कमाल कर दिया जनाब।
मैं इतना घुमा सकता हूँ मैं।
<laughs> सही हो गया। लेकिन उससे आप रुके तो नहीं ना?
गिरा तो सही, लेकिन सवाल सवाल ये है कि गिरने के बाद जब मैं उठा, फिर वही काम मैंने Pakistan के लिए तो नहीं किया ना, वो तो दुबई के लिए चला गया,
कोई बात नहीं सर, गिरना तो देखें। हम्म, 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 लेकिन यहाँ पे ये सोचिए irfan भाई, जिन्होंने आपका आइडिया चोरी किया, क्या वो उठे?
उनको निकाल दिया गया।
उन्होंने, सर यही मेरा पॉइंट है, उन्होंने आपको गिराने की कोशिश की ना, ये फौजी दोबारा उठ गया, वो बैठा है वहीं पे।
फिर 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 गवर्नमेंट बदली, फिर गवर्नमेंट बदली, फिर बहुत कुछ बदला।
हम्म, ऐसे ही है सर, ये तो होता है।
फिर फिर मैंने देखा कि आग उनको भी लगी,
हम्म, हम्म। <laughs> सही है।
तकलीफ़ में आज वो भी हैं।
तो इसके लिए सर क्या करना चाहिए बच्चों को? बच्चों को रोड मैप क्या? देखें ठीक है, ये सपोर्ट, ये सारा, आ, business कम्युनिटी की हेल्प, सारी चीज़ें होनी चाहिए। बच्चा बेचारा क्या करे सर, वो तो चढ़ा हुआ है motivational स्पीकर के हाथों।
बच्चे को प्रैक्टिकल होना पड़ेगा, बच्चे को सी थ्रू करना पड़ेगा, बच्चे को देखना पड़ेगा कि कौन बोल रहा है, उसने खुद क्या अचीव किया।
हम्म,
बच्चे को अपनी सेल्फ लर्निंग पे काम करना पड़ेगा, बच्चे को अपने mindset पे काम करना पड़ेगा, बिलीफ्स चेंज करने पड़ेंगे कि you can do it alone with the help of Allah.
हम्म, बिल्कुल।
You don't need Irfan Malik, you don't need X Y Z, you don't need at all, you don't need my personal one to one guidance, no. आपको हल्की सी डायरेक्शन चाहिए। अल्लाह ने आपके अंदर बहुत कुछ रखा है। आप किस बंदे से डायरेक्शन, मेरे से आके लोग काउंसलिंग मांगते हैं, किस बंदे से मांग रहे हो यार जिसने कभी कोई मेंटोर नहीं देखा, ज़िंदगी शक्ल नहीं देखी। अगर आपके लिए मेरे से अगर कुछ सीखना है ना, मेरे से, मेरी ज़ात से कुछ सीखना है, तो ये सीखो कि यार अल्लाह जब देने पे आता है तो कहीं से भी और किसी को भी दे देता है। You don't need anyone else, anyone else, don't follow me.
बिल्कुल ऐसे ही। इस पे ना एक अच्छी चीज़ हुई है, जहाँ हमने इतनी बजाई है बैंड इनकी, आ, कोर्स सेलर्स की और इनकी, एक चीज़ अच्छी हुई है irfan भाई। पहले पता क्या था, ये भी दगड़ मगड़ कोर्स बना रहे थे। जब से इनको पता चला है ना कि यार हाँ ठीक है, यूट्यूब Facebook अब हमें भी थोड़ा सा कमाने का मौका दे रहा है, ये भी थोड़ा ऑर्गेनाइज हो गए हैं। सर आज का बच्चा देखें, आपके दौर में मेरे दौर में ट्रस्ट मी मुझे याद है मैंने छः छः घंटे पाँच पाँच घंटे की वीडियोस देखते थे, एंड पे पता क्या निकलता था, पाँच मिनट का क्रक्स। आज आपको यूट्यूब हो या कोई भी प्लेटफॉर्म हो, यूडमी हो या कोई भी हो, सर वो पाँच मिनट का क्रक्स की ही वीडियो पड़ी हुई है। अब एक और नया कॉन्सेप्ट बल्कि मार्केट में स्टार्ट हो गया है कि माइक्रो निशेस के कोर्सेज बना दिए। फॉर एग्जांपल डिजिटल मार्केटिंग है, बहुत बड़ी डोमेन है, you can not learn in one day और टू डे। अब क्या किया उन्होंने, डिजिटल मार्केटिंग के अंदर अच्छा Facebook की कैंपेन बनानी है, लें जनाब पाँच घंटे का इसका या दो घंटे का तीन घंटे का कोर्स बना दिया। सर बच्चे के बाद रोड मैप तो है आज, सिर्फ कन्विक्शन चाहिए।
Road map है, लेकिन एक एक प्रॉब्लम हो रहा है यार, मैं आपके चैनल पे वही बताता हूँ, it's a painful thing.
इसको भी मैं चाहता हूँ कि गवर्नमेंट तक पहुँचे और आप लोग जो सुन रहे हैं इसको गवर्नमेंट तक पहुँचाएँ। ये मैं आपके फ़ायदे की बात कर रहा हूँ, ऑल दो कि बहुत से लोगों को तकलीफ़ होने वाली है। वो ये कि मैंने देखा कि कोई बंदा कोर्स लॉन्च कर रहा है, किसी ने कहा कि आओ मैं आपको एफिलिएट मार्केटिंग सिखाता हूँ, एसईओ सिखाता हूँ, पाइथन सिखाता हूँ, डॉट नेट सिखाता हूँ, लारावल सिखाता हूँ, वर्डप्रेस सिखाता हूँ। मैं किसी स्पेसिफिक बंदे की बात नहीं कर रहा, मैं सिस्टम की बात कर रहा हूँ। गवर्नमेंट को चाहिए कि जब भी आप अपना कोई कोर्स लॉन्च करके मीडिया पे अनाउंस कर रहे हैं, वो उस इंडस्ट्री के सब्जेक्ट मैटर से पहले अप्रूव करवाएं, ठीक है।
ट्रू।
अगर आप लॉन्च करने जा रहे हो dot net, find someone who has done a lot of, उसको वो आके आपको सर्टिफिकेट दे के आपका कोर्स जो है ये up to the mark and standard है, इस पे बच्चा अपनी ज़िंदगी का साल, अपनी उम्मीदें, अपना पैसा ज़ाया नहीं कर रहा।
Hmm right.
और वो लोग कौन करेंगे? आप सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के सॉफ्टवेयर ऑनर्स जो हैं, जिन्होंने अचीव किया हुआ कुछ, उनको पैनल बनाएं।
hmm
वो पैनल क्या करेगा कि अगर मेरे जैसा कोई ऐरा गैरा कोर्स लॉन्च कर रहा है तो सबसे पहले मैं उस पैनल को अपनी वीडियोस भेजूं, पैनल वो वीडियोस की शॉर्ट डिस्क्रिप्शन और कंटेंट की planning and delivery and quality देखे और देखे कि जो मैं डिलीवर कर रहा हूँ वो सॉफ्टवेयर उसमें यूज़ हो रहा है या नहीं हो रहा, वो मुझे एक सर्टिफिकेट का अप्रूवल दें और जब मैं कोर्स लॉन्च करूँ तो वो सर्टिफिकेट अपने थंबनेल में डाल के करूँ ताकि दुनिया को पता चले कि जो मैंने रिकॉर्ड किया किया।
hmm right.
अब क्या हो रहा है कि पच्चीस हज़ार दे के मैं एक बंदा उठाता हूँ और उसे कहता हूँ कि पचास वीडियो रिकॉर्ड कर दे, और उसको मैं कहता हूँ कि लॉजिक कोर्स मैंने फ्री दे दिया, मैंने मुल्क को कौम की खिदमत कर दी। और किसी नालायक से रिकॉर्ड करवा के किसी बच्चों का टाइम वेस्ट करके केड़ी खिदमत?
हाँ बिल्कुल सही है।
तो गवर्नमेंट क्यों सोई हुई है यार?
हम्म
क्यों हर बंदे को ये कहने की इजाज़त है कि यार he is an influencer, he is a teacher, he is launching a course? कैसे कोई बंदा जिसका टेक से कोई लेना देना नहीं है वो टेक्निकल कोर्स लॉन्च कर रहा है? कैसे?
so precisely there has to be check and balance.
How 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 कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। और इस चेक एंड बैलेंस की वजह से हमारे बच्चे रुल रहे हैं। आप इमेजिन करें यार, अगर मैं छः महीने और अपना सब कुछ बेच के लगाने के बाद पता चलता है कि मैंने गलत किया, मेरे पास पैसे नहीं, मैं तो स्ट्रीट क्राइम पे जाऊंगा ना।
ऐसे ही है।
मैं तो फ्रस्ट्रेशन में किसी के कान पट्टी पे पिस्टल रखूंगा, किसी के गले पे छुरी रखूंगा ना।
हम्म
क्यों? क्योंकि भाई मैं अब फ्रस्ट्रेट हो गया हूँ, किसी ने मेरे साथ धोखा किया है, ऐसा होगा ना।
हम्म बिल्कुल ऐसे ही है, ऐसे ही है।
तो गवर्नमेंट के लिए क्या मुश्किल है यार, एक एक सर्कुलेट निकालना है, सॉफ्टवेयर हाउसेस को एक पैनल बनाना है और कह देना अगर कोई बंदा उस पैनल के सर्टिफिकेट के बगैर कोई टेक्निकल कोर्स लॉन्च करता है, उसका चैनल बंद करने की पूरी सलाहियत है, रिपोर्ट करने की ऑप्शन डालें।
सर नहीं होगा, सर नहीं होगा।
नहीं होगा तो छित्तर पड़ेंगे आखिरत में, करने वालों को भी और छोड़ने वालों को भी।
पता क्या irfan भाई, सत्तर बहत्तर साल में हम लोग अपने बेसिक करिकुलम जो एजुकेशन का जो सो कॉल्ड हमारा तालीमी निज़ाम है सर, हम वो नहीं कर पाए। खान साहब ने भी किया था लास्ट कि एक करिकुलम पूरे पंजाब में। आज मैं अपने बच्चे का एडमिशन करा के आया हूँ सर, कोई चक्कर ही नहीं है। वो कहते हैं जी हमारी अपनी बुक्स हैं, हम नहीं फॉलो करेंगे।
सर आप जो आप कह रहे हैं ना, उसका नुकसान बहुत अरसे बाद आना है, बहुत बड़ा आना है।
हो भी चुका है नुकसान।
लेकिन जो इस वक्त हो रहा है ना, वो हर रोज़ नुकसान हो रहा है, जिसका कनेक्शन डायरेक्टली स्ट्रीट क्राइम के साथ है, डायरेक्टली आपके अंदर जो क्राइम रेट बढ़ रहा है वो उसके साथ है।
बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म।
क्यों? क्योंकि हम सिर्फ खाना पूरी की खातिर काम कर रहे हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है।
तो दिस इज़ वेरी पेनफुल। मुझे एक कॉल आई, ठीक है, कि फ़लाँ जगह हमें बंदा चाहिए जिसने इस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी पे कंटेंट रिकॉर्ड करना, और ये इदारा समहाउ कनेक्टेड था गवर्नमेंट से।
सही।
अब ये इन्वेस्टिगेशन करवाएंगे तो जो आएंगे मैं उसको दे दूंगा। जब मैंने पूछा कितने पैसे दोगे, उसने ऐसी अमाउंट बताई ना कि मेरा दिमाग हिल गया कि यार इस अमाउंट पे कंटेंट रिकॉर्ड करवाओगे तो क्या मिलेगा आपको।
क्या मिलेगा?
तो आप कॉम्पिटेंट कैलिबर का बंदा ढूंढ के लाओ, क्वालिटी कंटेंट रिकॉर्ड करो, उसकी वैलिडेशन वेरिफिकेशन एक सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट से करवा के सर्टिफिकेट लेके एक क्वालिटी तालीम बच्चे को दो।
हम्म।
अगर वो बच्चा कुछ बेच के अपना पेट काट के वो क्वालिटी तालीम ले रहा है तो आपका हक है वो पैसे लेना। पेड कोर्स बेचना बुरी बात नहीं है, पेड कोर्स सस्ते और लो स्टैंडर्ड के कोर्सेज को पैसे दे के बेचना बुरी बात है, क्योंकि इसमें सिर्फ आप उसका पैसा नहीं, उसकी उम्मीदें तोड़ रहे हैं, उसका करियर तबाह कर रहे हैं।
बिल्कुल। उम्मीदें, उसका करियर है। अच्छा, ये यहाँ पे बात रुकती नहीं है ना, बात इससे आगे चलेगी। अभी एक नई दौड़ मार्केट में चल रही है कि बड़े बड़े नामवर लोग जो हैं वो क्या कर रहे हैं, अपना नाम यूज़ कर रहे हैं, बच्चों को इनरोल कर रहे हैं। ही इज़ और she is nowhere in the course, सिर्फ इंडक्शन कोर्स वो खुद करा रहे हैं, बाकी आगे उनके बच्चे उन्हीं के स्टूडेंट्स में से कोई आगे फिर ट्रेनर बना हुआ है।
मैं यही तो कह रहा हूँ।
तो सर देखिए ना, अब आप irfan साहब के नाम पे एक बच्चा आता है, मैं अब मिसाल के तौर पे जी आपसे पाइथन सीखने आ गया, मैंने तो irfan साहब के नाम की वजह से कोर्स में एडमिशन लिया, आगे पता चला जी मुझे तो एक्स वाई जी पढ़ा रहा है।
मैंने हाँ मैं आपको एग्जांपल देता हूँ ना, मैंने एक रिकॉर्ड किया है। मैं पूछता हूँ कि आप लेट्स से कि एक अपना क्लिनिक हॉस्पिटल बनाना चाहते हैं, but you are not a doctor, तो आप पहला डॉक्टर कैसे हायर करेंगे?
जी। हम्म।
कैसे मेक श्योर करेंगे कि वो डॉक्टर जो है वो क्वालिटी का डॉक्टर है या नहीं है?
बिल्कुल।
चले आपने उसकी सीवी दे के डॉक्यूमेंटेशन दे के तुक्का लगा के कर लिया, तो ये कैसे मेक श्योर करेंगे कि वो क्वालिटी ट्रीटमेंट दे रहा है?
हम्म।
क्योंकि ये दोनों चीज़ें आपकी रीच से बाहर हैं, आपके पास तो सिर्फ पैसा है, तो आपका हक ही नहीं बनता।
बिल्कुल। हम्म। हाँ बिल्कुल।
तो आपका तो हक ही नहीं बनता। ये आपका तो आप अपनी डोमेन में रह के जो मर्जी करना है करें, लेकिन आप दूसरी डोमेन में से पैसा कमाने क्यों घुस रहे हैं? ये प्रॉब्लम है। तो हमारे मुल्क में गाइडेंस से ज़्यादा लोगों को मिसलीड किया जा रहा है, जिसकी वजह से फ्रस्ट्रेशन और क्राइम रेट आपका अल्टीमेटली बढ़ रहा है।
हम्म। बिल्कुल सही।
मैंने अगर कोर्सेज लॉन्च कराई हैं ना, अपने यूट्यूब पे डाले हैं, जो बच्चे मेरे पास आके डिलीवर किया, मैं लिटरली, मैं आपको पिक्चर जो वीडियो भेजूंगा, मैं रात एक ऑफिस की टेबल के नीचे सोता था, सारा कंटेंट अपने सामने बैठ के रिकॉर्ड कराता था।
अच्छा।
ये उन लोगों से रिकॉर्ड कराया जिन्होंने प्रोजेक्ट डिलीवर किए हैं, जिन्होंने क्लाइंट सेटिस्फाई किए हैं, और वो चीज़ें रिकॉर्ड करवाई हैं जो सॉफ्टवेयर हाउस में चाहिए।
हम्म। प्रैक्टिकल हो गए बेसिकली।
यार दुख की बात यह है, सिर्फ तेरह हज़ार लोग, और उनमें से भी तेरह सौ भी नहीं होंगे जो उसे फ़ायदा उठा रहे हैं यार।
ऐसे ही है, ऐसे ही है।
और एक और बात, सीरियसली अब ये नहीं कह रहे कोई शेयर करें। यार हम मुसलमान तो है ना।
बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह।
अगर आपको पता है कि एक जगह एक चीज़ पड़ी है जो मुसलमानों के लिए फ़ायदा मंद है, उसको उठा के सिर्फ आप इसलिए शेयर नहीं कर रहे क्योंकि आपके फॉलोअर्स आपके फॉलोअर आपके फॉलोअर जो हैं वो आपकी प्रॉपर्टी नहीं है, वो आपकी दुनिया नहीं है, आपने ख़रीदे नहीं है वो वो आपके पास अमानत है।
हम्म।
उन तक एजुकेटेड कंटेंट जहाँ से भी आ रहा है पहुँचाना आपकी जिम्मेदारी है।
सर आपके करीबी दोस्त नहीं आपके शेयर करते सिर्फ इसलिए कि यार मेरी फैन फॉलोइंग ना चला, हालांकि वो आपसे बहुत नीचे हैं, स्टिल नहीं करेंगे शेयर सर, नहीं।
नहीं करते। क्यों? कंपटीशन। हाँ नहीं करते नहीं करते, बिल्कुल नहीं करते, बड़े बड़े नहीं करते।
बिलीव सिस्टम सर,
अगर ये एक दूसरे अगर सच्ची चाहत होती और मैं साबित कर देता हूँ कि यार एक चीज़ बच्चे के लिए वैल्यूएबल मैंने डाली है, यार उसको उठा के तो वो तो एक दिन के अंदर करोड़ों लोगों तक पहुंचानी चाहिए।
कम्युनिटी नहीं है ना। हम्म हम्म ऐसे ही है, ऐसे ही है।
क्यों नहीं पहुंच रही? इसका मतलब हमारे अंदर चोर है।
हाँ <laughs> ऐसे नहीं, बिल्कुल सही है, हकीकत बात यही है सर, ये है बिल्कुल।
नहीं गलत बोल रहा हूँ? आप कह दें मुझे प्रूव कर दें मैं रॉन्ग क्या
मैं इसलिए कहा कि आपके करीबी लोग नहीं शेयर करते।
तो क्यों चोरों को पैसे दे रहे हो?
<laughs> चले सर, ये तो एक ऐसी कड़वी वो हकीकत है कि क्या बोलें इस पे, क्या बोलें, दिल दुखता है और कुछ नहीं है।
ये इतना बच्चों के लिए समझना मुश्किल है। आपकी podcast रुक जानी है वरना तो मैं तो बोल दूंगा।
नहीं नहीं सर, अल्लाह खैर करे, कोई नहीं, podcast क्यों रुकेगी सर, हम तो सच्ची की बातें करो, सच्ची बात हमेशा कड़वी लगती है। अगर किसी को बुरा लगता है तो लगता रहे, हम कोई किसी के अगेंस्ट तो यहाँ बात नहीं करें, हम तो एक नेचुरल डिस्कशन कर रहे हैं कि भाई कैसे इस तेईस करोड़ चौबीस करोड़, बल्कि मैं कहता हूँ कोविड के बाद तो पच्चीस ही हो गई होगी, इस पच्चीस करोड़ आवाम को कैसे उठाना है।
हम्म जी
यकीन करें कि आप ग्लोब के ऊपर देखें ना, हम एक डॉट बराबर नहीं है। irfan भाई, नथ डाली हुई है पूरी दुनिया को हमने, वो अलग बात है नेगेटिविटी में डाली है, लेकिन नथ तो डाली हुई है ना सर।
वो भी मैं आपको बताऊं, अब लंबा ना हो जाए, वो भी हमने अब नहीं डाली हुई, ये हमारा पास्ट है, ये हमारा पास्ट है जिसने हमें कहीं प्लेस कर दिया।
हाँ बिल्कुल। हम्म
हम तो गिरते आ रहे हैं, गिरते आ रहे हैं, गिरते गिरते भी आज हम कुछ हैं, तो ये हमारा माजी है।
ऐसे ही है। हाँ तो मैं यही तो कहता हूँ कि सर अगर इतना गिरने के बावजूद भी कहीं ना कहीं वेटेज रखते हैं सर, अगर हम थोड़ा सा भी बेहतर हो जाए तो खुदा की कसम हम तो छोड़ दें दुनिया को।
हमने बेहतर होना तो हमें अगले दस साल के बारे में सोचना पड़ेगा, ना कि अगले दस महीने।
बिल्कुल ऐसे ही है, ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है।
हमें अगले दस साल का सोचना पड़ेगा।